बेटियों के जरम को उत्सव की तरह मनाना चाहिए। ये बात केंद्रिय कपड़ा मंत्री समृति इरानी ने शिमला के रेजमेदान पर ABVP द्वारा आयोजित मिशन सहासी कारिक्रम के दौरान अपने संबोधन में कही। इस मौके पर विभिन शिक्षन संस्थानों की करीब 13 चात्राओं ने मार्शल आर्ट का प्रदशन किया। कारिक्रम को संबोधित कर रही थी। इस कारिक्रम में विभिन शिक्षन संस्थाओं की लगभग 1300 चात्राओं ने एक साथ रिजमेदान पर आत्मरक्षा की कला का प्रदर्शन किया। समरिती इरानी ने कहा कि वर्तमान महाल में परिशत द्वारा चात्राओं को आत्मरक्षा के लिए प्रशिक्षित करने का ये कदम सरहनिया है। इस मौके पर समरिती इरानी ने कन्या भ्रून हत्या की बुराई को समाप्त करने का अग्रहक्या और कहा कि बेटियों के जन्म को उत्सव की तरह मनाया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि कन्याओं को कोक में ना मार कर उन्हें साहस से बड़ा करें उन्होंने कहा कि आज की दौर में पल-पल लड़कीों को आत्म रक्षा की जरुरत है और इस आयोजन के लिए विद्यार्थी परिशद बधाई का पात रहे विद्यार्थी परिशद ने लगठाग चार लाग से जादा शात्राओं मिशन सहासी के मार्धियम से सेल्फ डिफेंस में प्रशिक्षित किया है शायद एक स्टूडेंट बॉड़ी द्वारा पूरे राष्ट में एक एतिहासिक अभ्यान है सबसे बड़ा भ्यान है इसके लिए विद्यार्थी परिशद को मेरी ओर से हार्दिक शुबकामना और अभिनंदन शिमला में रिजपर आज हमने देखा कैसे माभार्थी के परचम तले तेरंगे के परचम तले तेरा सो बेटियों ने प्रसिक्षन जो प्राप्तिकी उसका डेमोंस्ट्रेशन दिया कारिक्रम में एस पी कुलू शालेनी अगनी हुत्री जी और साथ ही सेवा निवरित्र मेजर छवी जी आज यहां पर विराजित थी महिला को इस प्रकार से सर्विंग ऑफिसर और जो ऑफिसर अब सर्व नहीं कर रही है हमारी लड़कियों के सामने जो वो पस्थे चुए तो विशे दूप से प्रेणा का सुरूत बनी है मैंने विद्ध्यार्थी परिशत से ये भी आज निवेदन किया कि मिशन साहसी में जुड़ी हुई लड़किया अगर किसी एक और लड़की को ये प्रसिक्षन दे तो ये कार या घर घर परिवार परिवार पहुचेगा इस भी कुलू से मैंने विशेश निवेदन किया कि पूरी प्रक्रिया FIR दर्ज करने से लेकर कोड तक किस प्रकार से संगर्श करना पड़ता है कानूनी प्रक्रिया की जानकारी भी हमारी बेटियों को दी जाए इस मौगे पर अखिल भारतिय विद्यार्थी परिशत की प्रांत मंत्री हेमा ठाको ने कहा कि प्रदेश भर में मिशन सहसी कारिक्रम के तहट चात्राओं को आत्मरक्षा का प्रशिक्षन दिया गया मिशन सहसी का कारिक्रम विद्यार्थी परिशत के द्वारा कराया गया इसमें विद्यार्थी परिशत जिने है पूरे प्रांत भर में चात्राओं को आत्मरक्षा का प्रशिक्षन दिया आज हम देखते हैं समाज में किस तरह महीला सुरक्षा का एक विशे उट रहा है फूस और एक समाजी को चातर संगतन होने के नाते जम्यदार चातर संगतन होने के नाते विद्यार्थी परिशन ने अपनी जम्यदारी को समझा और विद्यार्थी परिशन ने ये पहल करी कि हम महीला सुरक्षा की तो बात करते पर महीला सुरक्षा के लिए हमें क्या करना चाहिए तो उसके लिए विद्यार्थी परिशन ने ये मिशन सहस्ती का कारेकरम जो है आयोजित किया जिसके तहक विद्यार्थी परिशन ने जगा जगा जाकर अलग-अलग सिक्षन संस्थानों पर जाकर जो है ट्रेनिंग सेल्फ डिफेंस का छात्राओं को दिया ताकि वो फिजिकल ही जो है स्ट्रॉंग बन सके और साथ साथ में मेंटली भी स्ट्रॉंग बन सके उन्हें किस